अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, आज हम दोबारा उस आर्टिकल को गो थ्रू करेंगे और ये देखेंगे कि जो आर्टिकल हम स्टडी कर रहे हैं उसके अंदर आ, किस किस्म की टीचिंग स्ट्रैटेजीज़ जो हैं टीचर्स ने यूज़ की और उनका उन्हें क्या फ़ायदा हुआ। आर्टिकल आपके सामने है, हाउल स्टैंडलैंड और स्क्वांट्स ने ट्वेंटी ट्वेंटी में यह आर्टिकल लिखा था। इंटरेस्टिंग सा नाम है What Happened Before Book Reading Starts, और उन्होंने ऑब्जर्व किया कि एक अच्छी क्लास में एक ज़बरदस्त ट्रेन टीचर किताब पढ़ने से पहले क्या एक्टिविटीज़ करता है, और फिर उन्होंने डिफरेंस जाना कि अगर हम प्रिंट बुक दिखाएं या हम ई बुक्स पे दिखाएं तो क्या कोई आपको सिग्निफिकेंट डिफरेंस नज़र आता है या नहीं आता। आ, तो मेनली सिग्निफिकेंट डिफरेंस किसका है कि टीचर्स या पेरेंट्स कितने मीनिंगफुल तरीके से बच्चों के साथ रीडिंग में इंगेज होते हैं, उन्हें इंगेज करते हैं और क्या बेहतरीन स्ट्रेटजीज़ इस्तेमाल करते हैं कि जो रीडिंग का मेन मकसद है कि जो ऑथर आपको पैगाम देना चाह रहा है वो आपको समझ आ जाए। तो अब इस आर्टिकल के अंदर जिन टीचर्स को उन्होंने स्टडी किया, अब उसके बारे में हम देखेंगे कि सबसे पहली स्ट्रैटेजी टीचर्स ने क्या अपनाई। सबसे पहली स्ट्रैटेजी जो टीचर्स ने अपनाई उसका नाम है शो स्ट्रैटेजी। ये उनका फर्स्ट स्टेप था। शो स्ट्रैटेजी में आपको पता ही है, इस आर्टिकल के अंदर, ये आर्टिकल में ऑब्जर्व किया उन्होंने किंडरगार्टन के टीचर्स को, और किंडरगार्टन के टीचर के पास सेमी सर्कल में छः स्टूडेंट बैठे हुए हैं और अब वो बुक रीडिंग के लिए रेडी हो रहा है। आ, उसने ऐप खोली, ऐप के अंदर जो बुक थी, बुक का नाम है मोमिन मैम्बल। मोमिन मैम्बल किताब खोलने के बाद जो सेटिंग को डिस्क्राइब किया गया कि टीचर जो है वो सेंटर में बैठा हुआ है, उसकी व्हील्ड स्टूल चेयर है और बच्चे जो हैं छः बच्चे उसके सामने सेमी सर्कल में अपनी चेयर्स पे बैठे हुए हैं। डेफिनेटली बच्चे छोटे होते हैं किंडरगार्टन में, तो उनकी चेयर्स भी छोटी ही होंगी उनके हिसाब से। आ, उसके बाद बच्चों के स्वेटर्स के ऊपर या उनके शर्ट्स के ऊपर स्टिकर्स लगे हुए हैं नंबर के। इस तरीके से टीचर को नंबर वाइज पता चल रहा होगा कि आ, कौन से बच्चे को मैंने कब किताब देनी कब नहीं देनी। Anyway it is a very very good strategy. अब जब सेटिंग हो गई, बच्चे बैठ गए और टीचर ने क्या किया कि वो बच्चों के सामने आके बैठ गया ताकि वो तमाम बच्चों को देख सके और तमाम बच्चे छः के छः टीचर को डायरेक्टली देख सकें। आ, उनके बीच में एक छोटी सी मेज़ भी थी। आ, उसके बाद टीचर ने आ, इसके बाद जो नेक्स्ट स्टेप शो स्ट्रेटजी की अपनाई, वो ये स्ट्रेटजी ये थी कि बच्चों को जब वो टैब के ऊपर बुक पढ़ा रहे थे तो टैब उनके सामने नहीं थी, बच्चों के सामने थी। सो वो बच्चों को देख भी रहे थे, बच्चे भी टैब को देख रहे थे और वो भी इसको आ, अपनी तरफ रुख करके देखते थे। जहाँ कहीं इंटरेस्टिंग किस्म के फीचर्स आते थे या उसमें ऐसी इलस्ट्रेशंस होती थी आज जिसको स्टडी करना टीचर समझता था कि बड़ा ज़रूरी है इस कहानी को समझने के लिए और इलस्ट्रेटर को सपोर्ट करने के लिए, अप्रिशिएट करने के लिए, और इस कहानी के वो फीचर्स जो टेक्स्ट में मौजूद नहीं है पर इलस्ट्रेशन में मौजूद हैं उनको दिखाने के लिए, तो उसमें वो बच्चों को वन बाय वन वो टैब जो थे पास ऑन करते थे और अलाउ करते थे वहाँ कहानी को रोक के कि आप इन फीचर्स को बड़ा करके देख सकते हैं या इनको टच करके देख सकते हैं। फॉर एग्जांपल वहाँ एनिमेशन भी हो सकती है, आ, उसको भी देखा जा सकता है। इस स्ट्रैटेजी के अंदर जो टीचर्स जो थे वो बिल्कुल स्टूडेंट के सामने बैठे हुए थे ताकि वो डायरेक्टली उनकी आंखों में आंखें डाल के देख सकें और एग्जैक्टली देख सकें कि वो जब उनके हाथ में टैब आई है और जो फीचर उन्होंने कहा है कि आप इसको टच करके देखें ये क्या है, वो सिर्फ उसी फीचर को देख रहे हैं और प्रॉपरली मैनेज कर रहे हैं डिजिटल ऐप को, कोई गड़बड़ तो नहीं हो रही या बच्चों से कोई और पेज तो नहीं खुल गया या ऐप तो बंद नहीं हो रही। सो टीचर का सामने बैठना इसलिए ज़रूरी था और थोड़ा ऊंचा बैठने का फ़ायदा ये था कि उनको टैब नज़र आ रही थी कि बच्चे उसमें कर क्या रहे हैं। उसके बाद टीचर ने पैराफेक्स को आ, अपना स्ट्रैटेजी बनाई आ, और वो स्ट्रैटेजी क्या थी पैराफेक्स की, बिल्कुल वही कि किताब को डिस्कस करना शुरू किया टेक्स्ट को पढ़ने से पहले। आ, उसके अंदर क्या था कि ये किताब किसने पब्लिश की है, ये पब्लिशर कौन है, इसका नाम क्या है, इसको प्रोनाउंस कैसे करते हैं, इसका हेड ऑफिस किस शहर में है, आ, किस मुल्क में है, ये कब बुक पब्लिश हुई होगी, बुक का टाइटल पढ़ा, उसके बाद ऑथर का नाम पढ़ा आ, और जो उसके ऐप के ऊपर जो डिस्प्ले चीज़ें थी उनको बच्चों के साथ डिस्कस करना शुरू किया। लेफ़्ट साइड पे स्क्रीन की एक इलस्ट्रेशन थी, एक पिक्चर बनी हुई थी और उसके अंदर क्या थे, दो ट्रोल्स थे जो एक लिड को खोल रहे थे। उस लिड के अंदर दो मेन कैरेक्टर थे जो इस कहानी के मेन कैरेक्टर हैं, एक है मोमिन और एक का नाम है मेम्बल। ओके जी, उसके बाद जब किताब पढ़े जाने लग गई तो उसके अंदर बहुत से साउंड इफ़ेक्ट भी थे। मिसाल के तौर पे साउंड इफ़ेक्ट को भी डिस्कस किया गया किताब पढ़े जाने से पहले। आ, जब आ, उन्होंने वेबसाइट ही खोली तो उनको चिड़ियों की चहचहाहट की आवाज़ आई, उसके अंदर ये साउंड इफ़ेक्ट मौजूद थे। आ, उसके बाद एक ऑप्शन उन्होंने ये भी फाइंड आउट की पैराटेक्सिंग के अंदर पढ़ने से पहले कि बुक में लिखा हुआ है कि रीड बाय माई सेल्फ और रीड टू मी, ये चीज़ें भी डिस्प्ले थी बैनर के अंदर राइट साइड के ऊपर। सो उसके बाद उन्होंने आइडेंटिफाई किया कि जब उन्होंने बुक ओपन अप की और जो भी ऑप्शंस वो सिलेक्ट करना चाहते थे वो ऑप्शन सेलेक्ट की, आ, तो बुक का एक पेज दो दफ़ा रिपीट हुआ। तो ये इंपॉर्टेंट चीज़ें थीं जो टीचर बच्चों के साथ शेयर भी कर रहे थे और बुक को शुरू करने से पहले इतनी डिटेल में डिस्कस भी कर रहे थे और ऑब्ज़र्व भी कर रहे थे। आ, जब किताब खोली गई तो टीचर ने और बच्चों ने ये आइडेंटिफाई किया कि उसके अंदर आ, सबसे पहले फॉलो अप ग्रीटिंग्स हुई, ग्रीटिंग फ्रेजेस थे पेज नंबर टू के ऊपर के जैसे है below the written text there is a full body illustration of the three major characters Mumble, Moomin and Little My. So ये ग्रीटिंग्स उन्होंने पढ़ी, उनको अंदाज़ा हो गया कि जब हम आगे खोलेंगे तो हमें फुल पेज इलस्ट्रेशन मिलेंगी इन तीन मेन कैरेक्टर्स की, और ये भी पता चल गया कि यही तीन मेन कैरेक्टर्स हैं। आज जब इलस्ट्रेशन देखेंगे तो उन्हें पता चलेगा इनकी क्या एज है, इनकी क्या जेंडर है, ये कैसे दिखते हैं आ, और ये कहाँ के हैं। आ, उसके बाद बुक के अंदर इंस्ट्रक्शंस थी और कुछ इंस्ट्रक्शन इस किस्म की थी, बच्चों ने वो भी आइडेंटिफाई की किताब पढ़ने से पहले कि turn the page from edge to change sides या press to see exciting animations और rotate to control the object on the screen. So इस किस्म की तमाम चीज़ें बच्चों ने टीचर के साथ किताब पढ़ने से पहले एक्सप्लोर की। तो ये उनका पहला स्टेप था स्टडी का। दे आइडेंटिफाइड कि उन्होंने बड़ी डिटेल में बच्चों के साथ इस चीज़ को देखा कि ये जो हमारे पास ई बुक मौजूद है, इसमें जो टेक्स्ट है उससे पहले क्या क्या फीचर्स हैं, पहले हम उनको तो देखें।